जहां तक आपने कोरोना वाइरस की बात की आप बैटिये मैं बताता हूं अनुबह आभी बैठिये जाहां तक आपने कोरोना वाइरस की बात की तो यह सही है कि बहुत से लोग इसे लेकर बहुत चिंता में हैं मैं समझता हूँ इसमें आपकी और हमारी हम सब की सतर्था बहुत महत्वपूर्ण है चाहे केंद्र सरकार हो या हमारी तमाम राज्य सरकारे हो या मुनिसिपालिटी हो ग्राम पंचायत हो सभी इस मामले को लेकर उचीत इंतजाम और देखरेक में जुटे हुए है हमारे पास कुशल डॉक्टर और मेडिकल स्टाप भी है सौंसादन भी है और जागरुक आप जैसे अनेक नागरिक भी है हमें बस अपनी सावधानियों में कोई कमी नहीं आनी देनी चाहिए और ये भी समझ लेना चाहिए कि सावधानिया क्या है कि बड़ी बड़ी बाते नहीं है जी कि यह अलग अलग माध्यों में से आपको साथ पता भी चलता होगा लेकिन हम सुनते हैं एक कान से दूसरे कान से निकाल देते हैं मैं फिर से एक बार जब आपने मुझे पूछा है तो मोका ले लेता हूं और आपके माध्यम से देश के सभी नागरीकों के लिए वो सारी बातें मैं दोहरा रहा हूं और मैं कहता हूं का आप भी याद रखिए और हर स्कूल में कॉलेज में सब जगापे बत कहीं इकठा होने से बचना होगा और दूसरा हमें बार बार जितना हो सके अपने हाथ धोते रहना चाहिए और बराबर सफाई करनी चाहिए अपने चेहरे को अपने नाक और अपने मूँ को बार-बार छूने की हमारी जो आदत है अब थोड़ा उस आदल को बदलना होगा जितना हो सके इस आदत को हमें कंट्रोल करना है और धूले हुए हाथों से ही अपने मूँ को टच करना चाहिए जानकारों का कहना ये है कि ये खांसते या छिंकते समय जो छीटे निकलते हैं सांस के साथ ऐसे छोटे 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 बिंदू निकलते दिखते भी नहीं है उसमें जो भी संपर्ग में आता है उसे ये फैलता है ऐसे में जिस भी चीज़ पर ये छीटे गिरते हैं उसमें ये वायरस कई दिनों तक जिवित रह सकता है इसलिए बार बार साबुन से हाथ दोना बहुत जरूरी है एक और आदत हमें जरूर डालनी है अगर खांसी और छीख हमें आती है तो कोशिच यही करनी है कि दूसरों पर इसके छीटे न पड़े और जो कपड़ा या रुमाल हमने छीखने के समय इस्तिमाल किया होता है उसे भी दूसरों के संपर्क में न आने दे साथियों जिन जिन लोगों को ये संकर्मन हुआ है उनको तो जरूरी निगरानी में रखा ही जा रहा है पूरे वाच में रखा जाता है लेकिन अगर किसी साथी को शक होता है कि वो किसी संक्रमित साथी के संपर्ग में आया है तो उसको बहुत गवराने की जुरुवत नहीं है अपने मूँ को मास्क से ढंक करके या किसी बड़े कपड़े से ढंक करके सबसे पहला काम करना चाहिए किसी ने किसी नदिदी की अस्पताल में चेक करवा लीजिए ये बहुत जरूरी है परिवार में जो बाकी लोग होते हैं उनको भी infection होने की आशंका ज्यादा होती है ऐसे में उनको भी जरूरी टेश करा लेने चाहिए ऐसे साथियों को मास्क भी पहनने चाहिए ग्लव्ज भी पहनने चाहिए और दूसरों से कुछ दूरी बना करके रहना चाहिए मास्क पहनना है या नहीं पहनना है इसे लेकर जानकारों की अलग अलग राय है लेकिन ध्यान यही रखना है कि खांसते या च्षिंकते समय जो हवा निकलती है उसके चाहिए जो छोटे-छोटे बारिक ड्रॉप निकलते हैं ड्रॉपलेट्स वो दूसरों पर न जाएं वैसे मास्क पहनते समय भी एक चीज ध्यान रखनी है मास्क को एड़्जेस करते हमारा हाथ बार-बार मूँ और को छूता है इससे बचाव की जगह इंफेक्शन फैलने की आशनका बढ़ जाती है साथ यो ऐसे समय में अफ्वाएं भी तेजी से फैलती है कोई कहता यह नहीं खाना है वो नहीं करना है कुछ लोग चार नहीं चीजी लेकर के आ जाएंगे कि यह खाने से कैरोना वायरत से बचा जा सकता है धीकना करने से बचा जा सकता है मेरी सभी देशवासियो प्राथना है महरबानी करके इन अफ्वावों से भी बचना है आपको कुछ भी लगता है जो भी करे अपने डॉक्टर की सलह से ही करे हम स्वयम डॉक्टर न बढ़ जाए और हां पूरी दुनिया आजकल नमस्ते की आदत डाल रही है अगर किसी कारण से हमने ये आदत छोड़ दी है तो हम भी हाथ मिलाने के बजाए इस आदत को फिर से डालने का भी मैं समयता यो उत्तम समय है नमस्ते करके ही एक दूसरे को ग्रीट करना चाहिए तो मुझे विश्वास है कि छोटी छोटी बाते हैं शाहिद डॉक्तर लोग भी आपको यही बताएंगे आप भी सबको यही बताएंगे डराओने डरने की जरूत नहीं है भाई प्यदा करने की जरूत नहीं है अफाई भलाने की जरूत नहीं है बस इतनी सीच चिंता करनी है करने की जरूत नहीं है